हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Arpana और आप सब लोगों का स्वागत है एक बारी फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं शेयर करती हूं आप लोगों के साथ कुछ health tips, साथ ही हम बात करते हैं कुछ बीमारियों के बारे में, कैसे उनके सिम्टम्स के साथ डील किया जाए और homeopathy कैसे आपको मदद कर सकती है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्लेटिलेट्स के बारे में कि प्लेटिलेट्स की इन्वेस्टिगेशन क्यों करवाया जाता है, PLATELET COUNT कब हमारा कम हो जाता है, इसी बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले कि ये टॉपिक मैं शुरू करूं, आप लोगों से कहना चाहूँगी अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो पब्लिश करती हूँ या जब भी मैं live Q&A session में हूँ तो आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुँच पाए और आप भी मुझे ज्वाइन कर सकें। तो चलिए दोस्तों, आज बात करते हैं PLATELET COUNT के बारे में। तो मैंने जब सी बी सी यानी कि कंप्लीट ब्लड काउंट के बारे में आप लोगों को बताया था, तो तब मैंने आप लोगों को बताया था कि ब्लड के तीन कंपोनेंट्स होते हैं, आर बी सीज़ यानी रेड ब्लड सेल्स, डब्ल्यू बी सीज़ यानी वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटिलेट्स। तो प्लेटिलेट्स का क्या काम होता है? प्लेटिलेट्स मदद करता है क्लॉटिंग में, यानी कि अगर आपको कभी चोट लगती है, खून निकलता है, तो उसके बाद थोड़े टाइम बाद वहाँ पे एक खून का क्लॉट जैसा बन जाता है और खून बहना बंद हो जाता है। तो ये जो क्लॉटिंग प्रॉपर्टी है आपके ब्लड में, वो हमें मिलता है प्लेटिलेट्स के वजह से। अगर आपके बॉडी में किसी कारण के वजह से प्लेटिलेट्स बढ़ जाते हैं तो उसमें जिसको हम कहते हैं थ्रोम्बोसाइटोसिस, तो उस वजह से आपके वेन्स में क्लॉट्स वगैरह बन सकते हैं। जैसा मैंने बताया था कि डीवीटी यानी डीप वेन थ्रोम्बोसिस हो सकता है, या अगर पल्मोनरी एम्बोलिज्म या जो लंग्स को ब्लड वेसल सप्लाई कर रही हैं वहाँ पे अगर क्लॉट हो जाए तो पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो सकता है। अब हम बात करते हैं प्लेटिलेट किस कारण से कम हो सकता है या आपको कब कह सकते हैं कि आप अपना PLATELET COUNT करवाएं। अगर आपको डेंगू फीवर है तो उस केस में, क्योंकि प्लेटिलेट कम हो जाता है तो डेंगू फीवर में या डेंगू फीवर का जब एक अगर फीवर आपको है तो उसमें भी रूटीनली इस टेस्ट को कराया जाता है। फिर अगर कभी आपको नाक से या मुंह से खून निकल रहा है, अनएक्सप्लेन्ड ब्लड लॉस ऐसे हो रहा है, और तो भी हम PLATELET COUNT करवा के देखते हैं। अगर कभी स्किन में रेड छोटे-छोटे धब्बे जैसे बन जाते हैं तो उस केस में भी PLATELET COUNT को करवाया जाता है देखने के लिए कि PLATELET COUNT आपका ठीक है या PLATELET COUNT बॉडी में कम हो रहा है। तो दोस्तों, तो ये थी इन्फॉर्मेशन प्लेटिलेट्स के बारे में। और अगर आप लोग चाहते हैं मैं किसी भी इन्वेस्टिगेशन के बारे में आप लोगों को बताऊं, डिटेल्स में बात करूं, तो मैं ज़रूर उस पर वीडियो बनाऊंगी। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप लोग लिख कर बताएं और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। और इस वीडियो को देखने के लिए, मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सब लोगों का ढेर सारा धन्यवाद। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you. अगर आपने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को ज़रूर दबा दीजिए। Thank you.